ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। जो कौम अपनी तारीख नहीं पढ़ती वह कौम कभी तारीख भी नहीं लिखा करती। एक दौर था कि जब जब कोई मुस्लिम हुक्मरान अपना कदम भी उठाता तो तारीख बन जाती थी। इस्लाम मुसलमानों ने जदीद साइंस, जदीद मेडिकल, यूनानी साइंस, मैथ सभी दिया, तहजीब दी। आज भी हमारे असलाफ की तारीख पर एक नज़र भी दौड़ाते हैं तो फ़ख्र होता है। एक और जिस शख्सियत की शहादत का दिन है, चार मई सत्रह सौ निन्यानवे को इस शेर ने जाम शहादत नोश फरमाया, जिससे फिरंगी कांप उठते हैं, जिसके नाम से आज भी फिरंगियों की और साथ में संगियों की भी रातों की नींद उड़ जाती है। उस अजीम शख्सियत का नाम है टीपू सुल्तान शहीद। अक्सर लोग टीपू सुल्तान शहीद की तारीख को जानते हैं, कितनी उम्र में उन्होंने जंग में शिरकत की, वालिद का नाम क्या था, अंग्रेज़ों से टीपू बार बार लड़ते थे क्योंकि टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह दूर अंदेशी थे। उन्हें मालूम था कि यह गोरी चमड़ी के लोग धोखे से काम करते हैं। पर आज जो लोग टीपू की मुखालफत कर रहे हैं और जिनकी जंग आज़ादी में ज़रा बराबर भी कुर्बानी नहीं रही, वही लोग टीपू का विरोध करते नजर आते हैं। इसलिए कि उस वक्त भी यह गोरों की चापलूसी करते थे और आज भी वही काम कर रहे हैं। कई अंधभक्तों को हमने देखा कि ट्रंप की पूजा करते रहते हैं, इसकी तस्वीर पर फूल मालाएं चढ़ाई जा रही थी, पर आखिर इस अंग्रेज ने हमें फिर धोखा दिया। खैर, कहने का मतलब यह है कि जब गुलिस्तान को खून की ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले गर्दन हमारी कटी। फिर भी कहते हैं कुछ हमसे ये अहले चमन, यह चमन हमारा तुम्हारा नहीं। इसी के मिसदाक जिस शेर हिंद टीपू सुल्तान ने अपनी जान का नजराना इस मुल्क की खातिर दिया, जब टीपू सुल्तान को शहीद होता देखा तो अंग्रेज़ों ने बेख्तियार पुकारा कि अब मुल्क हिंद हमारा है, कोई नहीं, अब हमसे कोई नहीं छीन सकता। लिहाजा भारत अंग्रेज़ों की गुलामी में चला गया, पर टीपू की कुर्बानी ने गुलामी में बंधे भारत के शहरियों में जज्बे पैवस्त करने में कामयाब रहा। फिर अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग आज़ादी की चिंगारी ने अरसे बाद शोले की शक्ल इख्तियार की। पर आज इस पहले मुजाहिद आज़ादी की तारीख को मस्ख करने की मुनज़्ज़म साजिश रची जा रही है। टीपू सुल्तान को गद्दार वतन साबित करने का उन्हीं संगियों ने मंसूबा बना रखा है। वाज़ेह रहे, ना सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया टीपू सुल्तान के एहसानों तले दबी हुई है। इसलिए कि आज दुनिया भर में मिसाइल के ज़रिए हुकूमत करने की होड़ लगी हुई है। कोई अंग्रेज़ नहीं था, ये शेर हिंद टीपू सुल्तान थे जिन्होंने पूरी दुनिया को मिसाइल की टेक्नोलॉजी दी। अंग्रेज़ों ने भी नहीं सोचा था कि टीपू साइंटिस्ट भी है, पर हर दौर में गद्दार होते हैं। आज भी हैं, कौम के गद्दार भी होते हैं, मुल्क के गद्दार भी होते हैं, दोनों नकाब में छिपे होते हैं। इन्हें ढूंढने की ज़रूरत है। देशभक्ति की आड़ में देशद्रोही छिपे होते हैं और जब गद्दारों की तादाद में इजाफा होता है तो किसी भी कौम के मजबूत किले भी मिट्टी के घरौंदों की तरह ढह जाते हैं। इसी तरह टीपू का मशहूर कौल जो आज के नौजवानों को अपने जहनों में पैवस्त कर अपनी मंजिल को भी तय करना होगा। गीदड़ की हज़ार साल की ज़िंदगी जीने से बेहतर है शेर की एक दिन की ज़िंदगी जिए। यह टीपू शहीद ने इसलिए कहा क्योंकि बुजदिली की ज़िंदगी जिल्लत की ज़िंदगी होती है, ईमान वाले कभी बेगैरत नहीं हुआ करते। अगर हम टीपू सुल्तान की ज़िंदगी को आज हमारी ज़िंदगी से जोड़ कर देखें तो कितना फ़र्क मालूम होता है। हर तरफ बुजदिली को हिकमत का लिबादा ओढ़कर बुजदिली के फ़ज़ाइल बयान किए जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि आज का ईमान वाला हज़ार साल की जीने की उम्मीद कर रहा है, बूढ़ा भी है तो और भी ज़िंदगी जीने की तमन्ना कर रहा है, पर एक मोमिन की तरबियत इस तरह यही होती है। टीपू जैसे मुजाहिद को पैदा करने वाली वो माएँ भी हुआ करती थी जो बिना वज़ू किए दूध नहीं पिलाती थी। आज का नौजवान खूबसूरत महबूबा तलाशता है, पर खालिद बिन वलीद को जब पूछा कि तुम्हें किस काम में मज़ा आता है तो कहते हैं नई नवेली दुल्हन के साथ पहली रात बिताने से भी ज़्यादा सर्द रात में दुश्मनों की तलवारों की झंकार हो, तीरों की बौछार हो, इसमें अल्लाह की राह में दुश्मनों से लड़ने में जो मज़ा आता है पहली रात में नहीं आता। पूरी तारीख कुर्बानियों से भरी है। हमारी नौजवान नस्ल टीवी, मोबाइल, फैश फिल्मों में अब बर्बाद हो चुकी है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने खालिद बिन वलीद की जनाजे की नमाज़ पढ़ाई और कहा कि ऐ खालिद, आज तुझ जैसे बच्चे पैदा करने से माएँ माजूर हो चुकी हैं, तुझ जैसे मुजाहिद को क़यामत तक दुनिया याद रखेगी। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने कौल में कहा कि अगर किसी इनकलाबी नस्ल को बर्बाद करना है तो इनमें बेहयाई आम करो। आज हमारी कौम बर्बाद हो चुकी है। कभी दुनिया की रहबरी किया करते थे, आज जिल्लत और रुसवाई के शिकार हुए हैं। दुनिया की ज़िंदगी इन्हें अच्छी लगने लगी है। आज फ़िरौन, शद्दाद, अबू जहल चेहरा बदल बदल कर तो आ रहे हैं, पर इन जालिमों का हाथ थामने वाले खालिद बिन वलीद, सुल्तान सलाउद्दीन, टीपू सुल्तान पैदा नहीं हो रहे। याद रखो, तारीख बदलने के लिए कोई आसमान से नहीं उतरता है, हम में से कोई जालिम का हाथ थामता है, फिर एक नई तारीख लिखी जाती है और सिर्फ बहादुर ही तारीख लिखा करते हैं। आज यौम शहादत टीपू के मौके पर इस अजीम शान बादशाह शहनशाह को ITTEHAD NEWS की जानिब से आ लाखों सलाम। उन लोगों के लिए भी पैगाम के जो लोग टीपू का नाम मिटाना चाहते हैं, तुम एक टीपू को मिटाने की कोशिश में कई हज़ारों टीपू ना पैदा हो जाए। इस मुल्क की खातिर अपना सब कुछ निछावर कर दे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।